स्वागत है आपके को नई वीडियो में। तो भाई एक ऐसी स्ट्रेटेजी लेके आया हूँ जिसका मैं आपको लाइव यहाँ पर प्रूफ देने वाला हूँ। एक ट्रेड मैंने लेके रखी है, सो मैं आपको प्रॉफिट दिखा दूंगा उसका, ठीक है। मार्केट में कैसी चल रही है मैं आपको बता दूंगा। उससे पहले आज की जो वीडियो है सब लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो भाई, आपको अगर ट्रेडिंग नहीं आती है तो आज की ये वीडियो देख लो आप। आप जो कहते हो ना कि भैया ये लाइन किस तरह से बनाई जाती है चार्ट के ऊपर, ठीक है। काफ़ी लोग मैंने देखे हैं, आप में से काफ़ी भाई कहते हैं, काफ़ी लोग मैंने देखे हैं कि भैया कुछ लोग ना चार्ट के ऊपर लाइंस बनाते हैं और वो प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो भाई वो चीज़ मैं आपको को आज सिखाने वाला हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए होने वाली है गाइस। मेक श्योर आपको मेरे साइड में डिस्प्ले दिख रही होगी, आप चाहो तो फ़ोन से भी मेरे भाई सब कुछ कर सकते हो, ठीक है। सब कुछ मैं आपको समझा दूंगा। इस वीडियो की दो कंडीशन होंगी। पहली बात यह है कि स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखना, और दूसरी कंडीशन ये है कि अगर पहली बार में समझ ना आए, जो कि आ जाएगा, पाँचवीं क्लास का बच्चा बैठा लो वो भी समझ जाएगा, तो एक काम करना दूसरी बार देख लेना, ठीक है। और तीसरी कंडीशन एक और है मेरे भाई, चैनल के ऊपर अभी आए हो आप तो भैया मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मार्केट की सारी अपडेट इस चैनल के ऊपर आपको मिल जाती है। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबा लेना, क्योंकि मोटिवेशन मिलती है। और यहाँ पर बहुत सारी वीडियोस हैं, इनको जाके चेकआउट कर लेना, ठीक है। अब क्या करना है, सीधा binance के ऊपर चलते हैं। तो भाई मैं आपको डायरेक्टली binance के ऊपर लेके चलता हूँ। ये रहा binance, ठीक है। अब आपको ना पहले चार्ट खोलना है। चार्ट खोलने के बाद पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लगाएंगे, इस तरह से आपका टाइम फ्रेम आ जाएगा, ठीक है। अब आपको ना यहाँ पर एक लाइन दिख रही है जिसका नाम है ट्रेंड लाइन। ये ट्रेंड लाइन, ये ऑप्शन है ना साइड में, ये जो बॉक्स बना हुआ है इसमें एक ऑप्शन दिखेगा आपको ट्रेंड लाइन का। एक बार सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कर, करके जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है ट्रेंड लाइन, ठीक है, इसको आपको एक बार सेलेक्ट करने कर लेना है, ठीक है। अब ये ट्रेंड लाइन क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली ट्रेंड लाइन का मतलब ये है कि इस तरह से जो चार्ट पे लाइन लगाई जाती है वो आपकी ट्रेंड लाइन होती है, ठीक है। इस तरह से और इस तरह से ये ये आपकी ट्रेंड लाइंस होती हैं। बस आपको चार्ट के ऊपर ट्रेंड लाइन लगानी है। जैसे इनका ब्रेकआउट होता है, ब्रेकडाउन होता है, मैं आपको बता दूंगा। अब एक और बात बता देता हूँ भाई, यहाँ पर साइड में बॉक्स देखना, बॉक्स में नीचे सेकंड वाली जो लाइन का ऑप्शन दिख रहा है ना ये आपको, इस पर क्लिक करके ट्रेंड लाइन का ऑप्शन क्लिक कर लेना। अब क्या होता है, जैसे इस ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर लोगे तो एक बार क्लिक करोगे तो हमारी ट्रेंड लाइन स्टार्ट हो गई, ठीक है, हमारी लाइन बननी स्टार्ट हो गई, और जहाँ तक ले जाओगे वहाँ तक हमारी ट्रेंड लाइन बन जाएगी, ठीक है। सो इस तरह से आपको चार्ट के ऊपर, फ़ोन के ऊपर बेसिकली ट्रेंड लाइन बनानी है, ये मैंने आपको बता दिया है। अब कितने टाइप की ट्रेंड लाइन आती है मैं आपको लेके चलता हूँ अब सीधा डिस्प्ले की तरफ, ठीक है। सो अब आ जाओ भाई डिस्प्ले की तरफ। अब उससे पहले एक काम करो आप भाई, पहले ये देख लो कि भैया हमारा प्रॉफिट किस तरह से हो रखा है। सो मैंने यहाँ से देखो एक शॉर्ट लेके रखी है और ये बैंक निफ्टी है।
और अपना देखो टारगेट कहाँ पर है, अपना टारगेट आज का डे लो है। सो ये टारगेट ही भी हमारा बहुत जल्दी अचीव हो जाएगा। आप देख सकते हो हमारे टारगेट की तरफ किस तरह से प्राइस भाग रहा है। अभी तक मैं आपको दिखाऊं तो भाई कितने का हमने प्रॉफिट यहाँ पर गेन कर लिया है, कितने पॉइंट हमने कैप्चर कर लिए, 170 पॉइंट हमने कैप्चर कर लिए हैं भाई। 170 point, can you believe this? Bank Nifty के अंदर 170 पॉइंट हमने कैप्चर कर लिए हैं। भाई मैं मार्केट की स्ट्रेटजीज को जानता हूँ, मैं मार्केट से काफ़ी लोग कहते हो कि भाई काफ़ी बहुत सारे लोग हैं मेरे भाई जो मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं। सो भाई भाई आपका भाई बैठा हुआ है, मार्केट के बारे में जानता है थोड़ा बहुत, जो मैं आपको जानता हूँ उसका आपके सामने नतीजा है, और नतीजा है तो भैया मैं आपको वो चीज़ सिखा सकता हूँ, ठीक है। सो मैं अब चार्ट के ऊपर आ गया हूँ, इन सब चीज़ को हटा देता हूँ, सीधा बिटकॉइन के चार्ट पे चलते हैं। अब एक एक चीज़ यहाँ से ध्यान से समझना जो मैं आपको बता रहा हूँ। पंद्रह मिनट का चार्ट फ्रेम है, ठीक है। अब देखो प्राइस ना आपको अगर यहाँ पर आप देखोगे तो प्राइस आपको किस तरह से आता आता दिख रहा है, जैसे कि यहाँ से लेके यहाँ तक गिरा, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक गिरा, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक गिरा, ठीक है, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक गिरा। तो आपको किस तरह से दिख रहा है, इस तरह से दिख रहा है ना, सीढ़ियों की तरह गिरता हुआ दिख रहा है। सिंपल है, सीढ़ियों की तरह गिरता हुआ दिख रहा है। अब इस तरह से भी प्राइस गिरता है, ठीक है, गिरते वक्त इस तरह से गिरता है, जिगजैग करके इस तरह से, ठीक है, जिगजैग करके, है ना। और जब प्राइस उठता है तो उठता भी जिगजैग करके है, लाइक यहाँ से लेके यहाँ तक उठा, फिर यहाँ से ऐसे, यानी कि सीढ़ियों की तरह ऊपर जा रहा है। आपको क्या करना है मेरे भाई, जब भी आपका प्राइस गिरे तो आपको जो ये सीढ़ियों की तरह प्राइस गिरता हुआ दिख रहा है ना, लाइक कैसे दिख रहा है मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, इस तरह से आपको दिख रहा है ना प्राइस गिरता हुआ, ये इस तरह से, ठीक है, इस तरह से गिरता हुआ दिख रहा है ना। तो आपको ना जब गिरे मार्केट तो आपको जो हाई पॉइंट है, हाई पॉइंट कौन से है भाई, भाई हाई पॉइंट होते हैं ये वाले, मैं आपको शो करता हूँ हाई पॉइंट कौन से होते हैं भाई। हाई पॉइंट होते हैं ये वाले, जैसे ये एक हाई है, उसके बाद ये एक हाई है, उसके बाद ये एक हाई है, ठीक है, उसके बाद ये एक हाई है। आपको बस इनको मैच करना है, सिर्फ इनको आपको मैच करना है और कुछ नहीं करना। जैसे कि एग्जांपल, अब आओ वही ट्रेंड लाइन के ऊपर, ठीक है, ट्रेंड लाइन के ऊपर आके यहाँ पर ट्रेंड लाइन आ गई, एक बार जो ऊपर वाला लेवल है उसको टच करो, फिर ये जितने भी हाईज है ना जो मैंने आपको बताया भाई, इनको बस आप टच करते जाओ। इस तरह से अगर आप टच करोगे तो देखो ये हमारी बन गई डाउन ट्रेंड लाइन, इसको बोलते हैं हमारी down trend line. Down trend line किस तरह से होती है, जब ट्रेंड लाइन ऊपर से नीचे आए, ठीक है, तो उसको बोलते हैं डाउन ट्रेंड लाइन। और ये बनती किस तरह तरह से है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मार्केट जब गिरती है तो इस तरह से गिरती है, ठीक है, इस तरह से गिरती है। तो आपको सिंपल क्या करना है भाई, आपको सिंपल इतना करना है कि जो आपके जहाँ से मार्केट दोबारा से गिरनी स्टार्ट हुई ना, जैसे कि यहाँ से गिरी, फिर दोबारा से कहाँ से गिरनी स्टार्ट हुई, यहाँ से हुई, फिर तीसरी बार यहाँ से हुई, चौथी बार यहाँ से हुई, बस उन लेवल को आप मिला लो, ठीक है। और इन फ्यूचर जब भी ये लाइन टूटती है, ये लाइन कैसी है, ये रेजिस्टेंस की लाइन है। क्यों? क्योंकि प्राइस जब भी इस पर टच कर रहा है तो प्राइस नीचे गिर रहा है।
इन फ्यूचर अगर ये ट्रेंड लाइन टूटती है, ठीक है, टूटती है यानी कि प्राइस इसको तोड़ के ऊपर जाता है, चार बार नहीं तोड़ पाया, पांचवी बार तोड़ देता है, ठीक है, पांचवी बार यहाँ पर तोड़ के बाहर निकल जाता है, तो आप ये समझ जाओ कि भैया हमारा जो है अब मार्केट ऊपर जाने वाली है, क्योंकि हमारी जो ट्रेंड लाइन है वो टूट चुकी है, ठीक है। लेकिन हमारा कैच आएगा अब यहाँ पर। अब ध्यान से सुनना, इतना मैंने आपको समझा दिया है कॉन्सेप्ट कि भैया किस तरह से आपको ट्रेंड लाइन बनानी है, डाउन ट्रेंड लाइन बनानी है। दो टाइप की ट्रेंड लाइन होती है, मैं आपको बता दूं। एक होती है आपकी अप ट्रेंड लाइन, एक तो होती है up trend line. Up trend line जाती है इस तरह से, ठीक है, और डाउन ट्रेंड लाइन जाती है इस तरह से, ठीक है। अप ट्रेंड लाइन क्या होती है? अप ट्रेंड लाइन में मैं आपको बता दूं, जब मार्केट ऊपर जाती है तो मैंने आपको दिखाया कि प्राइस ऊपर इस तरह से जाता है, ठीक है, इस तरह से प्राइस ऊपर जाता है। अप ट्रेंड लाइन में क्या होता है? अप ट्रेंड लाइन में सिंपल ये है कि प्राइस के जो लोज हैं, लो ये है जहाँ से कि प्राइस दोबारा से ऊपर की साइड भाग रहा है ये, ठीक है, इनको आपको मिलाना है, वो हो गया आपका अप ट्रेंड लाइन। इनको आपको मिलाना है, किस तरह से मिलाएंगे, एक बार क्लिक करो और इनके सब सारे लोज मिला दो, इस तरह से आपने लो मिला दिए। अब इन फ्यूचर अगर ये नीचे की साइड टूट जाता है, इसका मतलब क्या है कि भैया प्राइस पहले कभी नहीं तोड़ पाया, अब ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हो गया, अब ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हो गया, इसका मतलब क्या है कि प्राइस मेरे भाई कहाँ तक आएगा, प्राइस अब इन लेवल्स तक आएगा, ये वाले जितने भी लेवल्स हैं, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं अप ट्रेंड लाइन। सिंपल है, चार्ट के ऊपर समझाऊंगा मैं आपको। इसको बोलते हैं अप ट्रेंड लाइन। और डाउन ट्रेंड लाइन मैंने ऑलरेडी आपको बता के रखी है। डाउन ट्रेंड लाइन इस तरह से होती है कि प्राइस जब आपका ऊपर से नीचे गिरता है इस तरह से, ठीक है, सो आपको क्या करना है, सिंपल मेरी भाई ये करना है आपको कि आपके जितने भी हाइज हैं उनको आपको एक ट्रेंड लाइन से मिला लेना है। ये देख रहे हो आप, ये हाइज को मैंने मिला दिया। अब इन फ्यूचर अगर ये हाई टूटता है, मतलब ये ट्रेंड लाइन टूट जाती है, इसका मतलब क्या है कि प्राइस अब कहाँ तक जाएगा मेरे भाई, प्राइस अब इन लेवल्स तक जा सकता है बहुत ईजिली, ठीक है, इन लेवल्स तक जा सकता है बहुत ईजिली, ठीक है। तो down trend line up trend line बता दी। अब मैं आपको एक और कॉन्सेप्ट बताता हूँ मेरे भाई, अब बोलते हैं इसको ट्रैप ट्रेडिंग, ठीक है। ट्रैप ट्रेडिंग किस तरह से, जैसे कि एग्जाम्पल देखो, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपकी एक डाउन ट्रेंड लाइन है, ठीक है, ये मैंने लगा दी, सिंपल है, डाउन ट्रेंड लाइन का कॉन्सेप्ट समझ गए आप कि मैंने ट्रेंड लाइन लगा दी। अब अगर ये टूटता है, ठीक है, अगर ये टूटेगी, डाउन डाउन ट्रेंड लाइन ऊपर की साइड टूटेगी तो आपको लॉन्ग लेनी चाहिए, ठीक है, यानी कि आपको ऊपर की ट्रेड लेनी चाहिए। और कहाँ तक लेनी चाहिए, कम से कम इन लेवल्स तक लेनी चाहिए, ये लेवल्स तक लेनी चाहिए, ठीक है, सिंपल है, इन लेवल्स तक लेनी चाहिए, जो कि आप चार्ट पे बहुत ईजिली लगा सकते हो। अब यहाँ पर आएगा कैच। कैच ये आएगा मेरे भाई कि जब इस तरह से आपको ट्रेंड लाइन टूटती दिखे तो कई बार क्या होता है, प्राइस ना आपको पागल बनाता है। किस तरह से प्राइस दिखाएगा कि ऊपर टूट गई ट्रेंड लाइन, तो आप कहोगे कि भैया अब तो डाउन ट्रेंड लाइन टूट गई, अब तो प्राइस ऊपर जाएगा, लेकिन प्राइस दोबारा से आ जाएगा नीचे यहाँ, और आपके स्टॉप लॉस जितने भी होंगे उनको खा जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से इस चीज़ से बचने के लिए आपको क्या करना है, जो भी कैंडल एक ट्रेंड लाइन को तोड़ती है तो उस कैंडल को आपको मार्क कर लेना है। मार्क किस तरह से, मैं आपको लाइव चार्ट पे दिखाऊंगा इसका एग्जाम्पल। आपको इस तरह से मार्क कर लेना है। मार्क करने के बाद ठीक है, ये पूरे जोन को आप मार्क करके रख लो जो भी कैंडल तोड़ती है। अगर इन फ्यूचर प्राइस इस तरह से ऊपर से नीचे आएगा और यहाँ पर कोई आपको कोई कैंडल दिखाता है जिसकी विक नीचे की बहुत लंबी है, इस तरह से है, ठीक है, तो आप ये समझ लो कि प्राइस अब ऊपर जाएगा। तो बेसिकली जो भी ब्रेकिंग कैंडल होती है उसको आप मार्क करके रख लो। मार्क करने के बाद, मार्क करने के बाद बस आप इंतज़ार करो कि दोबारा से प्राइस उस लेवल की तरफ आए, यहाँ पर कोई रिजेक्शन वाली कैंडल दिखाए, कोई हैमर वाली कैंडल दिखाए, हैमर कैंडल देख लेना एक बार कैसी होती है, फिर यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगा। ठीक है, एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ चार्ट के ऊपर एग्जाम्पल, ठीक है, ताकि आप लोग फंसे ना, क्योंकि आप लोगों को हमेशा फंसाया जाएगा मेरे भाई, ये बात आप समझो। डाउन ट्रेंड लाइन बना लेते हैं यहाँ से, ये दो तीन, अब सीधा चार चार, यहाँ पर देखो एक दो तीन चार पाँच, जितने भी टच मिल जाएं आपके बढ़िया हैं, पर एक डाउन ट्रेंड लाइन तभी बन पाएगी या अप ट्रेंड लाइन तभी बन पाएगी जब मिनिमम दो टच हो। ठीक है, अब यहाँ पर कितने हैं, एक दो तीन चार चार पाँच, और छठे टच में हमने यहाँ पर क्या करा, छठे टच में हमारा यहाँ पर ब्रेकआउट हो गया। अब जो भी ब्रेकिंग कैंडल है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर कोई भी अच्छी खासी ब्रेकिंग कैंडल नहीं है, तो यहाँ पर हमारी ट्रेड जो है आप चाहो तो ले सकते हो। और इसको अगर मैं इस तरह से कर दूँ, थोड़ा सा इस तरह से कर दूँ, तो हमारी ब्रेकिंग कैंडल कौन सी हो जाएगी, हमारी ब्रेकिंग कैंडल हो जाएगी मेरे भाई ये वाली। कौन सी कैंडल है, ये वाली ब्रेकिंग कैंडल है, ये ये रही ब्रेकिंग कैंडल। अब ध्यान से सुनना, ये है आपकी ब्रेकिंग कैंडल। बस इसको आपको क्या करना है, मार्क करके रख लो, रेक्टेंगल बना लो इसके ऊपर, रेक्टेंगल बना लिया, अब इसको आगे खींच के ले जाओ। ठीक है, अब जब भी प्राइस दोबारा से दोबारा से प्राइस इस लेवल में आएगा और कोई भी रिजेक्शन वाली कैंडल दे, रिजेक्शन वाली कैंडल दे, तो उसका मतलब क्या है कि प्राइस अब जाएगा ऊपर। ये देखो प्राइस अब भागेगा ऊपर। सिंपल सी बात यह है कि जो भी ब्रेकिंग कैंडल होती है एक डाउन ट्रेंड लाइन की, उसको आपको मार्क करके रखना है। जब भी इन फ्यूचर यहाँ पर कोई रिजेक्शन वाली कैंडल दिखती है नीचे विक वाली, तो उसका मतलब क्या है कि यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा लो और टेक प्रॉफिट अपना ऊपर का। टेक प्रॉफिट कहाँ का होगा, जो भी लेवल्स हैं ये मार्केट में, ये हमारे टेक प्रॉफिट होंगे। लाइक कहाँ पर जो जिस लाइन पे पहले टच हुआ है, यहाँ पर एक दो, ठीक है, तीन, ये तीनों हमारे टेक प्रॉफिट हो गए। स्टॉप लॉस लगा लो ट्रेंड लाइन के नीचे और टारगेट ये हो गए। ठीक है, तो ये हो गई आपकी क्या, ये हो गई आपकी डाउन ट्रेंड लाइन। दोबारा से मैं आपको एक और कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ यहाँ पर, टेंशन ना लो, आपका भाई सब कुछ बताएगा। अगर आप आए हो ना इस उम्मीद से आए हो कि भैया आपको कुछ सीखने के लिए मिलेगा, तो आपको क्या लगानी है, सबसे पहले अगर आपको लॉन्ग की ट्रेड लेनी है तो पहले देखो कि भैया आप डाउन ट्रेंड लाइन कहाँ बना सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर देखो मैंने इस तरह से डाउन ट्रेंड लाइन बना दी, सिंपल क्लियर। अब मैंने डाउन ट्रेंड लाइन बना दी, तो अब आपको क्या देखना है, जो भी ब्रेकिंग कैंडल है, ब्रेकिंग कैंडल कौन सी है भाई, ब्रेकिंग कैंडल हमारी ये वाली। इस ब्रेकिंग कैंडल को आप कर लो मार्क। ठीक है, एक साथ घुसोगे तो हो सकता है कि मार्केट में भाई आपका क्या हो जाएगा, मार्केट में आपका नुकसान हो जाएगा अगर आप एक साथ घुसोगे, क्योंकि हो सकता है कि प्राइस ऊपर जाए और फिर ट्रेंड लाइन के नीचे आ जाए। तो आपको बस मार्क करके रखना है। अब इन फ्यूचर कभी भी प्राइस दोबारा से घूम के आएगा इस लेवल पर और कोई रिजेक्शन वाली कैंडल दे, रिजेक्शन वाली कैंडल दिख रही है आपको यहाँ पर, ये रही रिजेक्शन वाली। बस जैसे रिजेक्शन वाली कैंडल मिले तो भैया यहाँ से अपनी ट्रेड ले लो, आप इनिशिएट कर लो। और स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है? स्टॉप लॉस लगाना है इस वाली इस वाली कैंडल के नीचे। इस वाली कैंडल के नीचे जहाँ से बॉक्स बना है, ठीक है, इसके नीचे यहाँ लगा लो स्टॉप लॉस। टेक प्रॉफिट क्या होंगे भाई? टेक प्रॉफिट आपके सामने है। पहला टेक प्रॉफिट हमारा ये होगा, दूसरा टेक प्रॉफिट हमारा क्या होगा, दूसरा टेक प्रॉफिट हमारा ये होगा, ठीक है। सिंपल है समझ के। अब डाउन ट्रेंड लाइन ऐसे आप चार्ट पे लगा सकते हो, बहुत इजी है, कुछ भी हार्ड नहीं है। जो मैं आपको बता रहा हूँ बहुत सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, और इतना सिंपल है कि दोबारा से इस वीडियो को देख लेना, आपको समझ में आ जाएगी। आपको बेसिकली अप ट्रेंड लाइन और डाउन ट्रेंड लाइन लगानी है। जब डाउन ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो, जो भी कैंडल ब्रेकआउट करे उसको पूरी को मार्क करके रख लो। अब इन फ्यूचर प्राइस जब उस उस लेवल पर आएगा और रिजेक्शन वाली कैंडल दे, कोई नीचे विक वाली कैंडल दे, तो आपका ऊपर का सेटअप इज रेडी. अब नीचे के सेटअप की बात करते हैं। भाई नीचे के सेटअप के लिए आपको क्या ढूंढना है, एक अप ट्रेंड लाइन ढूंढनी है। अप ट्रेंड लाइन किस तरह से होती है मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपको बताता हूँ। और देखो इससे ना आप क्या होगा, इससे आप ट्रैपिंग से बचोगे। मार्केट में ना down trend line up trend line टूटती रहती हैं, है ना, बनती हैं, टूटती हैं, बिगड़ती हैं। इससे क्या है, आप ट्रैपिंग से बच जाओगे। एग्जाम्पल यहाँ पर दिखाता हूँ मैं, ठीक है। ये देखो प्राइस किस तरह से जा रहा है, प्राइस सीढ़ियों की तरह जा रहा है, यहाँ से यहाँ गया, फिर यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ गया, और फिर यहाँ से यहाँ गया, ठीक है। अब आपको क्या करना है भाई, सिंपल सी बात है, आपको एक अप ट्रेंड लाइन लगानी है। अप ट्रेंड लाइन हमेशा नीचे के लेवल्स को मिला के बनती है, ठीक है। तो हमने अप ट्रेंड लाइन लगा दी। अब देखो आप ब्रेकिंग कैंडल कौन सी है भाई, ब्रेकिंग कैंडल ये है, इसको आप पूरी को मार्क करके रख लो, ठीक है। ब्रेकिंग कैंडल को हमने करके रख लिया मार्क, ये मार्क करके रख लिया ब्रेकिंग कैंडल, ठीक है। रेड वाली कैंडल जो है मैंने मार्क करके रख ली, आप खुद देख लो यहाँ पर आके, ये देखो मैंने मार्क करके रख ली। अब क्या वेट करना है भाई, वेट करना है कि दोबारा से प्राइस इन लेवल्स की तरफ आए। देखो हो सकता है कि प्राइस एकदम नीचे चले जाए, फिर हमारी ट्रेड छूट गई, लेकिन दोबारा से प्राइस अगर इन लेवल्स की तरफ घूम के आता है तो भाई हम यहाँ से नीचे की शॉर्ट की ट्रेड लेंगे, लेकिन रिजेक्शन के ऊपर लेंगे। यहाँ पर देखो आपको कोई रिजेक्शन दिख रही है, कोई कोई यहाँ पर आपको जैसे प्राइस दोबारा से आया, कोई रिजेक्शन वाली कैंडल दिख रही है यहाँ? नहीं दिख रही। लेकिन जब दोबारा से प्राइस आया तो भाई यहाँ पर हमें रिजेक्शन वाली कैंडल दिख रही है, तो भैया यहाँ से आप ले सकते हो, मतलब यहाँ से आप शॉर्ट की ट्रेड ले सकते हो। टारगेट कितना रखोगे, टारगेट हमारे भाई हो जाएंगे ये लेवल्स, ये लेवल्स हमारे टारगेट यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। सिंपल है, ये टारगेट लेवल्स हमारे हो जाएंगे। और बहुत सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, इस चीज़ को समझो, ट्रैपिंग से भी बच जाओगे और मार्केट में प्रॉफिट भी बढ़िया कमा लोगे। ये देखो अब दोबारा से एक बार बता देता हूँ, अप ट्रेंड लाइन लगा दी, ब्रेकिंग कैंडल कौन सी है, ब्रेकिंग कैंडल ये है, इसको मार्क करके रख लो। ये वाली ब्रेकिंग ब्रेकिंग कैंडल ये है ना, ये वाली, इसको मार्क करके रख लो, पूरी कैंडल को मार्क कर लो। और जब भी अब रिजेक्शन वाली कैंडल यहाँ पर दिखे तो उसका मतलब क्या है कि प्राइस हमारा इन लेवल्स तक आएगा, ठीक है। और यहाँ से शॉर्ट ले सकते हो आप, स्टॉप लॉस बिल्कुल उसके हाई पे लगा लो, बॉक्स के ऊपर स्टॉप लॉस लगा लो, सिंपल सी बात है, छोटा स्टॉप लॉस हो जाएगा, ठीक है।
सो, ये चीज़ है मेरे भाई, इस चीज़, इन चीज़ों को आप समझोगे, बहुत सिंपल है। मार्केट अगर ऊपर जा रही है, एक और बार मैं आपको बता देता हूँ जाता जाता, देखो मार्केट अगर ऊपर जा रही है, इस तरह से जा रही है मार्केट ऊपर, इस तरह से मार्केट ऊपर जा रही है, ठीक है। आपको क्या देखना है, सीढ़ियों की तरह जाए, ठीक है। आपको क्या करना है, एक ट्रेंड लाइन लेनी है और जो नीचे के लेवल्स हैं इनको मार्क करके रख लो अगर आपको अप ट्रेंड लाइन बनानी है। और अप ट्रेंड लाइन आपकी बेयरिश होती है, जब ये नीचे की साइड टूटती है तो मार्केट फिर इन लेवल्स तक आती है, ठीक है। सो टूटने का वेट करो, जैसे ही टूटे कोई भी कैंडल जो तोड़े उसको मार्क करके रख लो। अब इन फ्यूचर दोबारा से प्राइस इन लेवल्स की तरफ आता है, कोई रिजेक्शन कैंडल दिखती है, ऊपर की साइड विक दिखती है, तो नीचे की साइड हम आ रहे हैं, ठीक है। ये आपकी होगी अप ट्रेंड लाइन। और डाउन ट्रेंड लाइन किस तरह से मार्केट आपकी नीचे गिर रही है इस तरह से, ठीक है। आपको क्या करना है, बस इन लेवल्स को मार्क करके रख लो, जो भी हाइज है इनको मार्क मतलब मार्क कर लो। अब इन फ्यूचर प्राइस तोड़े इस लेवल को, जो भी कैंडल तोड़े उसको मार्क करके रख लो। अब जब दोबारा से आएगी इस लेवल की तरफ और यहाँ पर कुछ हैमर कैंडल आपको दे, लाइक ऐसी कैंडल दे, तो ऊपर की साइड हम जा रहे हैं, ठीक है। सिंपल है, समझ गए। अब भैया चार्ट के ऊपर आप खुद इस्तेमाल करके देखो, बहुत बढ़िया स्ट्रेटेजी है, मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ। और इतने रिगरस प्रोसेस को मैंने आपको इतने सिंपल से बता दिया, इसके लिए तो कम से कम वीडियो को भाई लाइक करके जाना, ठीक है। अब चलो एक लाइव एग्जांपल देख लेते हैं मार्केट में, कोई भी लाइव एग्जांपल। पहले एक काम करते हैं, अपनी जो ट्रेड है बैंक निफ्टी की वो देख लेते हैं कि भैया उस ट्रेड में कुछ हो रहा है या नहीं हो रहा। सो भाई यहाँ पर हमारी बैंक निफ्टी की ट्रेड है, ठीक है। अभी हल्का सा ऊपर की साइड आया है प्राइस, लेकिन दोबारा से मेरा मानना ये है कि दोबारा से प्राइस इन लेवल्स की तरफ जा सकता है, ठीक है। सो पॉसिबिलिटी है, अभी इस लेवल को टच करा है, है ना। अगर इसको ब्रेकआउट कर देता है यहाँ पर, देखो हमारी यहाँ पर क्या बनी है, आओ आपको मैं समझाता हूँ। हमारी यहाँ पर बनी है डाउन ट्रेंड लाइन, ये देखो टूट गई। टूटने के बाद डाउन ट्रेंड लाइन टूट गई। टूटने के बाद जो ब्रेकिंग कैंडल है, ब्रेकिंग कैंडल कहाँ है, ब्रेकिंग कैंडल ये है, ये वाली ब्रेकिंग कैंडल, इसको मार्क करके रख लेते हैं। अब इधर आती है रिजेक्शन, देखो रिजेक्शन वाली कैंडल मिली, देखो लाइव, देखो लाइव, लाइव बिल्कुल भाई लाइव दिखा रहा हूँ। ऊपर गया प्राइस, रिजेक्शन वाली कैंडल दी और यहाँ से देखो प्राइस ऊपर भागने लग गया। अब हमारे टारगेट क्या होंगे भाई, टारगेट होंगे हमारे, इसको हटा देता हूँ। टारगेट हमारे क्या होंगे, अब मैंने जो अपनी शॉर्ट वाली ट्रेड है उसको कर दूंगा क्लोज। टारगेट क्या होंगे, टारगेट हमारे ये होंगे, ये हमारे टारगेट यहाँ पर होंगे। और आपको देखना कि ये अचीव होते नहीं होते। दोबारा से मैं आपको समझा देता हूँ, टेंशन न लो मेरे भाई। देखो यहाँ पर ये क्या है, ये आपकी डाउन ट्रेंड लाइन है, ठीक है, टूट गई। टूटने के बाद जो ब्रेकिंग कैंडल है, ये ब्रेकिंग कैंडल, इसको कर लिया मैंने मार्क, मार्क कर लिया। अब देखो प्राइस ऊपर की साइड भागा, दोबारा से आया, रिटेस्ट करा और हैमर कैंडल दे गया यहाँ पर। ये आपका हैमर कैंडल दे गया भाई। यहाँ से करो लॉन्ग, स्टॉप लॉस रखो कहाँ, स्टॉप लॉस रखो इस कैंडल के नीचे, स्टॉप लॉस रखेंगे इस कैंडल के नीचे, यहाँ से हमने लग कर दिया लॉन्ग, ठीक है। स्टॉप लॉस रखो इस कैंडल के नीचे और टारगेट क्या रखो भाई, टारगेट सिंपल है हमारे, टारगेट यहाँ से सिंपल हमें यहाँ तक ले जाने हैं। कहाँ तक, यहाँ तक हम टारगेट ले जाएंगे। तो 162 पॉइंट वैसे भी हम अभी कैप्चर कर सकते हैं यहाँ पर, बैंक निफ्टी में दिखा दूंगा। और देखो कितनी तेज़ी से हमारा प्राइस भाग रहा है, कितनी तेज़ी से हम यहाँ पर प्रॉफिट अचीव कर रहे हैं, ठीक है। सो देखो शॉर्ट में भी पैसा कमा लिया, अब लॉन्ग का सेटअप भी मिल गया, अब लॉन्ग में भी कर, कर सकते हो आप। सिंपल है यार, कुछ भी हार्ड नहीं है। Up trend line down trend line के बारे में अगर और देखना है तो यूट्यूब के ऊपर सर्च कर देना। बाकी थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ध्यान रखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर देना। Bye, take care and be safe.